Good morning students, Duggals Career public senior secondary school में आपका एक बार स्वागत है। आज हम क्षितिज टेंथ क्लास chapter 12 के बारे में पढ़ेंगे। सबसे पहले इसके जो लेखक हैं यशपाल, उनका जीवन परिचय के बारे में जानेंगे। यशपाल का जन्म सन 1903 में पंजाब के फिरोजपुर छावनी में हुआ, जिनकी प्रारंभिक शिक्षा कांगड़ा से ग्रहण की। बाद में लाहौर के नेशनल कॉलेज से उन्होंने बीए किया। वहाँ उनका परिचय भगत सिंह और सुखदेव से हुआ। स्वाधीनता संग्राम की क्रांतिकारी धारा से जुड़ाव के कारण वे जेल भी गए तथा उनकी मृत्यु 1976 में हुई। स्वाधीनता संग्राम में जब अंग्रेजों अंग्रेजों ने हमारे भारत को गुलाम बनाया था तो उनके खिलाफ जितने भी क्रांतिकारी थे, विद्रोह कर रहे थे, उनमें उनका बहुत ही बड़ा योगदान रहा। यशपाल की रचनाओं में आम आदमी की सरोकारों की उपस्थिति है। वे यथार्थवादी शैली के विशिष्ट रचनाकार हैं। उन्होंने सामाजिक विषमता, राजनीतिक पाखंड और रूढ़ियों के खिलाफ उनकी रचनाएँ मुखर हैं। उनकी कहानी संग्रहों में ज्ञानदान, तर्क का तूफान, पिंजरे की उड़ान, वादुलिया, फूलों का कुर्ता उल्लेखनीय है। उनका झूठा सच उपन्यास भारत विभाजन की त्रासदी का मार्मिक दस्तावेज है। अमिता, दिव्या, पार्टी कामरेड, दादा कामरेड, मेरी तेरी उसकी बात उनके अन्य प्रमुख उपन्यास हैं। भाषा की स्वाभाविकता और सजीवता उनकी रचनागत विशेषता है। इस अध्याय में लेखक यशपाल ने अपने माध्यम से कहा है कि यूँ तो यशपाल ने लखनवी अंदाज व्यंग्य यह साबित करने के लिए लिखा था कि बिना कथ्य के कहानी नहीं लिखी जा सकती है, कथ्य यानी कि साक्ष्य, परंतु एक स्वतंत्रता रचना के रूप में इस रचना को पढ़ा जा सकता है। अर्थात यदि किसी कहानी के पीछे कोई पात्र नहीं, कोई सच्ची घटना ना हो तो कहानी नहीं कह सकते, लेकिन स्वतंत्र रूप से हम उसको पढ़ सकते हैं। यशपाल उस पतनशील सामंती वर्ग पर कटाक्ष करते हैं जो वास्तविकता से परे बेखबर एक बनावटी जीवन शैली का आधा है।
कहना ना होगा कि आज के समय में भी ऐसी परजीवी संस्कृति को देखा जा सकता है। बच्चों, इस कहानी में या इस अध्याय में जो लेखक एक दूसरों को इस बात से उजागर करना चाहते हैं कि लोगों की जो बाहरी दिखावा है, किस तरह से अपने आप को चतुर समझकर एक बनावटी जीवन इस दुनिया में जी रहे हैं। सिर्फ और सिर्फ बाहरी दिखावा, अंदरूनी सच्चाई में इसमें नकारा गया है। तो इस कहानी में भी लेखक की मुलाकात एक ऐसे नवाब साहब से होती है जो अपना दिखावा सिर्फ नवाबों की तरह दिखावा करता है और सच्चाई की दुनिया से दूर रहता है। लेखक की भेंट एक पैसेंजर यानी कि यात्रियों से भरी रेलगाड़ी में होती है, जिसमें नवाब साहब अपना दिखावा करते हैं। एक सेकंड क्लास के डब्बे में बैठे होते हैं, ट्रेन छूट रही होती है तो लेखक भी लेखक भी उस गलती से उस ट्रेन में चढ़ जाते हैं और उसमें एक नवाब साहब बैठे होते हैं अकेले। सामने एक तौलिया बिछाया होता है, उसके ऊपर खीरे रखे होते हैं और जब वो एक दूसरे को ताकते हैं तो नवाब साहब अपनी नज़रें फेर के खिड़की के बाहर देखते हैं और थोड़ी देर में खीरे उठाते हैं, उसे काटते हैं, छीलते हैं और उसके फाँक बनाकर, फाँक मानने के लिए चार पीस कर कर उस सफ़ेद टॉवल के ऊपर बिछा देते हैं और उसके ऊपर जीरा नमक छिड़क कर थोड़ी देर के लिए सूंघते हैं और बिना खाए उस फाँक को खिड़की से बाहर फेंक देते हैं। लेखक उसको लगातार अपनी कनकी से देखते रहते हैं और एक एक करके सभी फाँकों को सूंघ कर खिड़की से बाहर फेंक देते हैं और अंत में डकार ले लेते हैं। तब लेखक को एहसास हुआ कि आज भी बाहरी दिखावापन की, एक नवाबीपन की इस दुनिया में कमी नहीं है। अब भी लोग सिर्फ और सिर्फ एक दिखावे पर, दिखावे बाहरी बनावट पर बहुत सारे ऐसे संस्कृति में हमारे लोग जी रहे हैं जो असली सच्चाई से दूर रहकर एक बनावटी जीवन जी रहा है। अर्थात एक अगर मात्र सूंघने से पेट भर जाता है तो इसमें कितनी सच्चाई है। इसी माध्यम से उन्होंने इस कहानी की जितना भी अध्याय में उन्होंने बताया है, एक दिखावापन कि यदि किसी कहानी के लिए कोई घटना ना हो, कोई सच्ची कहानी ना हो तो नहीं लिखी जा सकती है, लेकिन हम उसको स्वतंत्र रूप से पढ़ सकते हैं। और सिर्फ इस कहानी के माध्यम से इसके लेखक यशपाल जी ने बाहरी दिखावा के बारे में इसमें बताया है, वास्तविकता से दूर। और बच्चों, इसको एक बार अच्छी से चैप्टर को रीड कीजिएगा। इसका नाम है लखनवी अंदाज, जहाँ के जैसे आपको पता है नवाबों का शहर जिसे कहा जाता है लखनऊ। और इसके क्वेश्चन आंसर अच्छी तरह से रीड कीजिएगा और अपने फेयर नोटबुक पे लिखिएगा। अगर कोई समझ ना आ रहा हो तो मेरे पर्सनल व्हाट्सएप नंबर पर मुझसे आप बात या मुझसे पूछ सकते हैं। Thank you.